परिचय कृतिका और राहुल भाई बहन हैं रात में राहुल और कृतिका अपनी बालकनी में खड़े होकर आस्मान में तारों को देख रहे हैं राहुल कुछ तारों के विशेश क्रम को देखता है कृतिका, उन्हें देख कर बहुत उत्साहित हो गई है वह राहुल से कहती है कि उसे आस्मान के विशय में और अधिक बाते बताए इस अध्याय में आप कुछ खगोलिये या आकाशिये पिंडों के विशय में जानेंगे आओ सीखें सूरे का वढ़न करना पृत्वी के लिए सूरज सूरे के महत को बताना चंद्रमा का वढ़न करना चंद्रमा के महत पून आकारों की सूची बनाना सूरे एक चमकता तारा है ये बहुत ही कर्म और बड़ा है यहा तक कि ये हमारी पृत्वी से भी बड़ा है ये बहुत ही दूर है इसलिए ये हमें छोटा दिखाई देता है हमारी पृथ्वी सूरी के चारों ओर चक्कर लगाती है. यह एक चकर पूरा करने में एक साल लगाती है. सूरियो दय और सूरियास्त। सूरिय पूर्व दिशा से निकलता है और पश्चिम में डूपता है. दोपहर में यह ठीक हमारे सिर के उपर होता है. सुभा और शाम में परचाईयां लंबी बनती हैं दोपहर में जब सूर्य हमारे सिर के उपर होता है तब परचाईयां छोटी बनती हैं गर्मी और प्रकाश का सुरोत सूर्य हमें गर्मी और प्रकाश देता है इसके बिना प्रित्वी पर बहुती अंधेरा और ठंड हो जाएगी पौधे, पशू और मनशे इस पर नहीं रह पाएंगे सूर्य प्रित्वी पर जीवन को संभव बनाता है तारे आसमान में चंद्रमा और अन्ने तारे भी हैं वे रात में दिखाई देते हैं सूर्य का चमकीला प्रकाश उन्हें दिन में चिपा देता है इसलिए ये दिन में दिखाई नहीं देते हैं सूर्य के साथ साथ सभी तारे भी गैसों से मिलकर बने हैं तारों का क्रम तारे आसमान में सुन्दर क्रम बनाते हैं चलो, अब इनके कुछ रोचक क्रमों को देखते हैं. चंद्रमा चंद्रमा हमारी प्रित्वी का एक प्राकृतिक उपक्रह है. ये प्रित्वी के चारों और चकर लगाता है और अपना एक चकर 28 दिनों में पूरा करता है. इस पर चट्टाने और बड़े कढ़े पाये जाते हैं. चंद्रमा पर पानी नहीं होने की वज़ा से उस पर जीवन संभव नहीं है. चंद्रमा का अपना प्रकाश नहीं होता है. यह सूरे के प्रकाश को परावर्तित करता अर्थाथ इससे सूरे का प्रकाश टकराता है इसलिए यह चमकीला दिखाई देता है यह सूरे से भी छोटा है लेकिन यह बड़ा इसलिए दिखाई देता है क्योंकि यह सूरे की अपेक्षा पृत्वी के अधिक पास है चंद्रमा के आकार प्रिथवी के चारों तरफ चक्कर लगाने से चंद्रमा का आकार लगातार बदलता रहता है जब चंद्रमा आस्मान में अद्रिश यानि दिखाई नहीं देता है तब यह अमावस्या यानि नया चंद्रमा कहलाता है जब चंद्रमा आस्पान में पूरा दिखाई देता है तो यह पूर्णिमा यानि पूरा चंद्रमा कहलाता है हमने क्या चर्चा की? सूरे एक तारा है सूरिया हमें गर्मी और प्रकाश देता है पृत्वी सूरे के चारों और चक्कर लगाती है तारे गैसों से मिलकर बने होते हैं चंद्रमा प्रित्वी का एक प्राकृतिक उपक्रे है चंद्रमा प्रित्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता है चंद्रमा सूरी के प्रकाश को परिवर्थित करता है अर्थात इससे सूरी का प्रकाश टक्रा कर वापस लौटता है चंद्रमा का आकार लगातार बदलता रहता है